दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा अनुखा प्रोड़क्त लेकर करें जिसको आप कहीं पर भी रख करके बिजनेस कर सकते हो गाव हो शहर हो कहीं पर भी आप रहते हो ये बिजनेस को करके महीने का 90,000 रुपय मिनिमम आप कमा सकते हो तो दोस्तों मेरे साथ इस वीडियो में लास तक बने रहें और इस यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें ऐसे ही बिजनेस आइडियास के लिए दोस्तों आज हम आपके लेकर करके आए है शुगर केन क्रशिन मशीन यानि के गन्ने का जूस बनाने वाली मशीन दोस्तों आपके दिमाग में क्या आता है अगर मैं कहूं कि आपको गन्ने का जूस निकाल करके बेचना है आपको एक बड़ी सी मशीन लेनी होगी उसके अंदर आपको गन्ने तीन-चार बार कंटीनियूस निकालने होगे अन हाईजीनिक होगा, अनसेफ होगा, दोस्तों ऐसा इसमें कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि आज जो हम आपके लिए प्रोड़क्त लेकर के आए है, ये मशीन जो हमने बनाया है, दोस्तों ये दिखने में भले छोटी दिखती हो, लेकिन बहुत ही heavy duty है, मैं आपको य 44 किलो का इसका वज़न, यानि के 44 केजीस की ये छोटी दिखने वाली मशीन है, और दोस्तों ये मशीन इतनी heavy duty है, इसके अंदर 3-3 stainless steel के रोलर दिये हो हैं, एक बार में, यानि के जो बड़ी मशीन नहीं कर पाती, वो ये मशीन कर देती है, सिंगल बार में, यानि के एक ब क्यों मैं ये भी बताता हूँ, ये मशीन dust free है, भूल नहीं पकड़ती, second ये मशीन rust free है, complete body के साथ में इसके rollers भी stainless steel 304 के बने हुए हैं, नंबर 2 दोस्तों ये मशीन बहुत ही safe है, आप देख सकते हो जो गन्ने दालने का जो इसके अंदर जो hole दिया हुए, उसमें से हाथ आपका नहीं जाएगा, यानि कि ये मशीन safe भी है, ये मशीन compact है, यानि कि कहीं पर भी लगा सकते हो, कोई ठेले पर आप लगा सकते हो, आपका कोई पहले से दुकान हो, आपकी कोई पान स्टॉल है, आपका कोई भी दुकान है, जहां पर लोग आते हो, तो वहां पर आप business कर सकते हो अब दोस्तों बात की जाएगी ये machine आप लगा करके कितना कमा सकते हो दोस्तों इतना ही मैं कहना चाहूँगा कि minimum 90,000 से 1,000,000 लोग इस machine को इस्तमाल करके कमा रहे हैं अब मैं पहले आपको दिखाऊँगा इसका live demo और उसके बाद में दोस्तों हम जानेंगे कि इस machine से कितना आपको profit होता है और दोस्तों इस machine को कैसे खरीदना है और क्या करना है तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे पास है ये sugar cane अब दोस्तों इसका वजन लगबख 600 से 700 gram होगा अब हम इसमें इसको crush करेंगे दोस्तों ये आप देखिए ये machine अभी मैंने start कर दिया है और इस sugar cane को आपको बस इस तरीके से अंदर घुसाना है और उसके बाद में आप देखते हो ये अपने आप गन्ने को अंदर लेना यानि कि अंदर खीचना चालू कर देती है और ये जो इसका residue होता है waste होता है उसको पीछे से ये फेक देती है अब दोस्तों मैं आपको इसका waste भी दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि ये किस तरीके से आपको maximum juice निकाल के देती है जिसी कि आप ये देख सकते हो क्योंकि ये गन्य में आप कुछ भी नहीं बचा है completely dry हो चुका है ये और इसी तरीके से आप अपने investment कहा है नहीं कि जो गन्या जो है ये आपका investment हुआ तो आप इसका पूरा पूरा profit आप ले सकते हो इस machine से आप अपने normal अगर machine देखी होगी जो traditional मतलब machine है या फिर पुराने time से चलते आ रही है तो उसमें आपको देखना पड़ता होगा कि एक बार आप गन्या डालोगे पीछे गिरेगा फिर दूसरी बार आप डालोगे ऐसे तीन चार बार करना पड़ता है पूरा गन्ये के अंदर का जूस निकाला है दोस्तों ये जूस 300 ml यानि कि इसमें लगबग 200 ml की एक serving हो जाती है ऐसे 2 गन्ये को अगर आप लोगे तो आपकी serving एक किलो गन्ये से 3 serving हो जाती है यानि कि एक किलो गन्ये की कीमत 5-6 रुपया है 6 रुपे के investment में 3 serving यानि कि एक अगर मैं glass 10 का रुपे का भी पकड़ता हूँ minimum तो दोस्तों 30 रुपे का आपका जो है 3 glass हो जाता है 6 रुपे के investment में 30 रुपया यानि कि अगर आप वही जगा पे 2 kg करना लेते हो तो 12 रुपे के investment में आपको 70 रुपे का आप glass based बेच सकते हो और आपको per kg 25 से 30 रुपे का मुनाफ़ा होता है यानि कि दोस्तों ये business में profit तो बहुत बढ़िया है ये machine भी बहुत अच्छी है compact है useful है कहीं पर भी आप इसको लगा सकते हो दोस्तों अगर आप ये machine खरीदना चाहते हो तो screen पर दियेवे number पर call कीजी रुदन सोडा के और इस machine को खरीदिये all over India कहीं पर भी ये machine को भेज़ दिया जाएगा और आप कहीं पर भी इस machine को मंगा करके business कर सकते हो कहीं पर भी आप लगा सकते हो दोस्तों ये hygienic है safe है easy to use है और energy efficient है सबसे बड़ी बात energy efficient यानि के बिजली कम खाती है दोस्तों अगर आप इसको continue 3-4 गंटा भी चलाते हो तो मेरे ख्याल से एक unit का consumption होता होगा अब दोस्तों आप सोच सकते हो कि कितना कम यानि कि अगर आप 3 गंटा continue चलाने का मतलब है कि एक घंटे का इसका crushing capacity है 120 kg यानि कि आप 360 kg गंडे का business करते हो तब जाकर कि आपका एक unit light bill आपको भरना पड़ेगा दोस्तों बहुत ही energy efficient है low investment business ideas में आता है और बहुत ही अच्छा business है दोस्तों screen पे दिये वे number पर call कीजिए इस machine को खरीदने के लिए और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like कीजिए share कीजिए इस channel को subscribe करना मत भूलिए जैहिन